नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि बिगिनर्स किस तरीके से option selling में आ सकते हैं, option selling शुरू कर सकते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि option selling बहुत ज़्यादा रिस्की बिजनेस है। प्लीज़ आप पहले थोड़ा सा जो है लाइफ में अपने इन्वेस्टमेंट कीजिए, शेयर मार्केट की उसको अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, उसके बाद आप शेयर्स में थोड़ा सा trading कीजिए, चाहे इंट्राडे हो चाहे पोजिशनल हो। वो करने के बाद आप थोड़ा थोड़ा सा छोटे पैसे से आप Option Buying की ट्राई कीजिए। मैंने Option Buying का भी वीडियो बनाया है, बिल्कुल इसी तरह का बेसिक वीडियो, वो भी आप सीखिए। Option Buying के वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जब आप थोड़ी बहुत Option Buying भी सीख जाएं तब आप ये option selling आप शुरू कीजिए। तो इस वीडियो में बिल्कुल बेसिक से option selling के बारे में मैं बात करूंगा। तो option selling में सबसे पहले आपको तीन चीजें जो है वो बेसिक पता होनी चाहिए। ये मैंने Option Buying वाले वीडियो में भी कवर की है। पहली चीज है वो है डेल्टा। डेल्टा यानी कि जो भी आपका अंडरलाइंग है, मान लीजिए आप किसी शेयर के या इंडेक्स के, चलो हम एग्जांपल के लिए हम BANKNIFTY मान लेते हैं कि हम BANKNIFTY में option selling सीखना चाहते हैं, ठीक है। तो BANKNIFTY का प्राइस मूवमेंट के साथ में आपके जो ऑप्शन है उसका कितना प्राइस मूवमेंट होगा वो एक डेल्टा करके फैक्टर होता है, वो डिसाइड करता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए at the money, out of money, in the money, ये तीन वर्ड आपने सुने होंगे, नहीं सुने तो बता देता हूं। जो भी इस समय BANKNIFTY का जो प्राइस चल रहा है उस प्राइस पे जो ऑप्शन है उसे हम एट द मनी ऑप्शन बोलते हैं। जैसे मैं एग्जांपल के लिए मैं आपको यहाँ पे मेरी स्क्रीन पे दिखाता हूँ। मान लीजिए हम अभी BANKNIFTY के देखिए ये, ये फ्यूचर जो है जून जुलाई अगस्त, अभी जून का महीना चल रहा है, तो फ्यूचर हमेशा जो महीना भी चल रहा है उसका और उसके दो आगे के महीने के फ्यूचर जो है चलते हैं। तो हम यहाँ पे जून का फ्यूचर हम ऐड कर लेते हैं। तो इससे आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इस समय देखिए BANKNIFTY के फ्यूचर का प्राइस चल रहा है चौवालीस हजार दो सौ बयासी। तो उसके आसपास सबसे पास की जो स्ट्राइक होती है, जैसे BANKNIFTY में स्ट्राइक होगी चौवालीस हजार दो सौ की भी स्ट्राइक होगी और चौवालीस हजार तीन सौ की भी स्ट्राइक होगी। तो सबसे पास में इसके चौवालीस हजार तीन सौ की स्ट्राइक। तो हम अगर यहाँ पे BANKNIFTY चौवालीस हजार तीन सौ लिखते हैं तो आप देखेंगे कि सीई और पीई दो चीजें आपके सामने आ रही हैं। देखिए ये सीई है, ये पीई है, और ये जो है ये महीने के आपके सामने options हैं। और ये जो डेट लिखी है एट्थ जून या फिफ्टींथ जून या ट्वेंटी सेकेंड जून, ये वीकली options हैं। तो मान लीजिए हम वीकली में अगर खेलना चाह रहे हैं तो हम एक कॉल भी इसका ऐड कर लिया और पुट भी ऐड कर लिया। तो ये जो बयालीस हज़ार तीन सौ के कॉल और पुट जो होते हैं इनको हम एट द मनी कॉल और पुट बोलते हैं, ठीक है। तो डेल्टा जो मैं आपको समझा रहा था वो ये है कि अगर मान लीजिए NIFTY का प्राइस एक रुपए से बढ़ता है तो जो इनके options के प्राइस में मूवमेंट जो है वो 50 आता है, यानी 50 पैसे का मूवमेंट आता है। तो अगर BANKNIFTY एक रुपए ऊपर गया तो जो एट द मनी जो कॉल है वो 50 पैसे ऊपर जाएगा और जो एट द मनी पुट है वो 50 पैसे उसका प्राइस गिरेगा। तो ऐसे उसको जो है वो डेल्टा बोलते हैं। इसी तरह से जो चीजें धीरे धीरे इन द मनी होती जाती हैं उनका डेल्टा 50 से बढ़ के 60, 70, 80, 90 ऐसे ऊपर बढ़ता है। और जो चीजें जो है उससे बाहर चलती जाती हैं उनका प्राइस जो है, उनका डेल्टा जो है वो 50 से कम होता हुआ बाहर चला जाता है। तो मान लीजिए जैसे आ, आप कोई कॉल ले रहे हैं और जैसे आपने देखा कि यहाँ पे चौवालीस हज़ार तीन सौ का कॉल जो है वो एट द मनी. अब मैं इससे अगर बाहर चला जाऊँ, चौवालीस हज़ार पे चला गया नीचे, तो वो आउट ऑफ मनी यानी ओटीएम कॉल हो गया। मान लीजिए कि वो ओटीएम कॉल है तो उसका आ, डेल्टा मान लीजिए कि तीस के आसपास है, ठीक है। तो अब अगर आ, उस कॉल का प्राइस जब BANKNIFTY एक रुपये ऊपर चढ़ रहा है तो उस कॉल का प्राइस अगर उसका डेल्टा तीस है तो वो सिर्फ तीस पैसे चढ़ेगा, समझे। अगर BANKNIFTY एक रुपये चढ़ा तो जिसका डेल्टा तीस है वो सिर्फ तीस पैसे चढ़ेगा क्योंकि वो आउट ऑफ मनी है। ऐसे अगर कोई इन द मनी ले ले, मान लीजिए हमने कॉल ले लिया, हमने मान लीजिए कि चौवालीस हज़ार पाँच सौ का कॉल ले लिया, तो उसका डेल्टा जो है वो साठ होगा मान लीजिए, क्योंकि पचास से ऊपर ही होगा, तो मान लीजिए वो साठ है। तो अगर BANKNIFTY एक रुपए ऊपर चढ़ा तो चौवालीस पाँच सौ का कॉल जो है वो साठ पैसे चढ़ेगा। तो ये out of money, in the money और एट द मनी का डेल्टा है। तो मतलब आपके शेयर प्राइस के साथ जो है कितना मूवमेंट आपका ऑप्शन दे रहा है, इसे हम डेल्टा बोलते हैं। ये पहली चीज आपको समझ में आनी चाहिए। दूसरी जो चीज है वो आपको समझ में आनी चाहिए जो आपके फेवर में काम करती है, जिसे बोलते हैं थीटा। थीटा मतलब टाइम वैल्यू या टाइम डिके। वो क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हर ऑप्शन के साथ एक डेट लिखा हुआ है, एट्थ जून जैसे आपको दिख रहा है, तो ये इसका एक्सपायरी डे है। आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो पाँच जून है, तो छः सात आठ यानी तीसरे दिन इसकी एक्सपायरी है। तो जो भी आउट ऑफ द मनी उस दिन जो, जो भी options out of the money होंगे उनकी वैल्यू जीरो हो जाती है, ठीक है। तो थीटा जो है वो एक टाइम डिके होता है जो ऑप्शन सेलर के फेवर में काम करता है। तो मान लीजिए आपने जैसे एट द मनी कुछ कॉल या पुट बाय किया, प्राइस थोड़ा ऊपर गया वापस आ गया, नीचे गया वापस आ गया, थोड़ा ऊपर गया वापस आ गया और घूम घाम के वहीं रहा, तो उसमें जो टाइम वैल्यू है वो ऑप्शन सेलर के फेवर में काम करती है और कॉल और पुट दोनों के प्राइस को वो धीरे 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 नीचे गिराती है। कॉल के भी प्राइस को नीचे गिराती है और पुट के भी प्राइस को। तो ये ऑप्शन बायर्स के अगेंस्ट चलता है लेकिन ऑप्शन सेलर्स के साथ में चलता है। तो टाइम वैल्यू का सबसे बड़ा फायदा ऑप्शन सेलर्स को जो है वो टाइम वैल्यू का मिलता है। यानी आपने कुछ कॉल इस तरह की ली है कि भाई मार्केट उधर जाएगा, मान लीजिए मार्केट उधर को नहीं भी गया लेकिन थोड़ा सा जो है वो जाके वापस वहाँ आ गया, आपकी कॉल गलत होने के बाद भी आप थोड़ा प्रॉफिट कमा सकते हैं, लेकिन जब तक आपकी कॉल बहुत ज़्यादा गलत ना हो जाए। तो ये आपके फेवर में काम करता है थीटा। तीसरी जो चीज़ है वो है वेगा या वोलेटिलिटी, या जिसे हम जो है विक्स के एंगल से समझ सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ चार्ट पे अगर मैं इसे यहाँ मैं लिखता हूँ विक्स, देखिए तो ये इंडिया का विक्स है, आ, इसे मैं यहाँ सबसे ऊपर मैं मूव कर लेता हूँ। तो विक्स का आप चार्ट देखेंगे तो ये आपको यहाँ पे ये डेली चार्ट जो है वो दिखाई दे रहा है कि विक्स किस तरीके से ऊपर नीचे मूव करता है। विक्स होता है मतलब मार्केट में कितनी वोलेटिलिटी है। अगर मार्केट बहुत स्पीड से ऊपर नीचे जंप कर रहा है इधर उधर तो ये विक्स की वैल्यू बढ़ती चली जाती है। और विक्स जो है या वोलेटिलिटी जो है वो ऑप्शन सेलर की दुश्मन है। अगर वोलेटिलिटी बढ़ेगी तो कॉल का प्राइस और पुट का प्राइस दोनों बढ़ेगा, और प्राइस अगर जो बढ़ेंगे तो जो ऑप्शन सेलर हैं उनको नुकसान होगा। अगर आपने कॉल सेल किया हुआ है तो भी नुकसान होगा, पुट सेल किया हुआ है तो भी नुकसान होगा, अगर वॉलेटिलिटी या इंडिया विक्स जो है बढ़ेगा। जैसे आज आप देख सकते हैं कि आज इंडिया विक्स जो है वो थोड़ा ग्रीन में है, तो इंडिया विक्स थोड़ा सा बढ़ा है आज सुबह, तो बल्कि ये दो परसेंट जो है वो ऊपर था। तो अगर इंडिया विक्स बढ़ रहा है तो उस समय ऑप्शन सेलर्स को ध्यान रखना है। अभी आप देख सकते हैं कि ये जो है एक तरह से आप देखेंगे तो ये विक्स घटता चला जा रहा है। तो जब विक्स घट रहा है तो ये ऑप्शन सेलर्स को हेल्प कर रहा है, जब विक्स बढ़ रहा है तो ये ऑप्शन बायर्स को हेल्प कर रहा है। ये चीज़ें आपको पहली बात समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है जो आपको समझ में आनी चाहिए वो है कि आपको किस तरह की सेलिंग करनी है। दो तरह के मार्केट आपको बहुत क्लियरली पहले ढूंढना पड़ता है कि क्या मार्केट रेंज बाउंड है या मार्केट एक डायरेक्शन में मूव कर रहा है, चाहे वो डायरेक्शन नीचे की तरफ हो चाहे वो डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो। अगर मार्केट एक डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो आपको डायरेक्शनल ट्रेड लेना है, यानी कि अगर मान लीजिए मार्केट ऊपर जा रहा है, जैसे मान लीजिए मैं आ, ये BANKNIFTY पे मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, और मैं इंट्राडे पे आता हूँ, तो मैं ये पाँच मिनट का मैं चार्ट लगा रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, जैसे मैं कोई एग्जांपल लेता हूँ, जैसे ये एग्जांपल है, ठीक है, तो जब मार्केट ऊपर जा रहा है तो आपको पुट सेल करनी है। तो ये कौन सा है, ये पीई जो आपको दिखाई दे रहा है ये है पुट। तो जब मार्केट ऊपर को जा रहा है तो आपको ये पुट जो है ये सेल करनी है, और ये एक एक लॉट में सेल होती है। एक लॉट जो है वो 25 की क्वांटिटी का BANKNIFTY में होता है, और ऐसे हर शेयर का या हर इंडेक्स का अलग अलग क्वांटिटी होता है, और हर उसके लिए आपको एक मार्जिन की जरूरत होती है, यानी आपके अकाउंट में कम से कम देखिए नीचे जो अमाउंट लिखा है इतना पैसा आपके अकाउंट में होना चाहिए। तो जब मार्केट ऊपर जा रहा है तो आप पुट सेल करते हैं, जब मार्केट नीचे आ रहा है तो आप कॉल सेल करते हैं। तो ये ये देखिए आप कॉल का भी यहाँ पे आपको अमाउंट दिखाई देगा। आप ये अमाउंट को मान लीजिए बढ़ा देते हैं क्वांटिटी, तो ये मार्जिन भी जो है वो डबल हो गया है। तो ये जो है ये डायरेक्शनल मूव होता है। जब आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि मार्केट एक डायरेक्शन में मूव हो रहा है तो आप डायरेक्शनल ट्रेड लेंगे। ऊपर को जा रहा है तो आप पुट सेल करेंगे, नीचे को आ रहा है तो आप कॉल सेल करेंगे। ये अगर आप सेलिंग में है तो, बाइंग में है तो उल्टा होगा, ठीक है। तो ये डायरेक्शनल मूव। अगर मार्केट आपको लग रहा है कि नहीं मार्केट आज जैसे आज सुबह मार्केट जो है वो खुला था, देखिए ये यहाँ पे ये मार्केट सुबह जो है वो खुला था और इसी रेंज में घूमता रहा। तो अगर मार्केट जो है सुबह यहाँ पे मान लीजिए किसी ने एक ही पॉइंट पे अगर जो जो कि इसमें यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है चौवालीस एक सौ चौरानवे, यानी चौवालीस दो सौ का अगर सुबह यहाँ पे किसी ने अगर कोई ट्रेड लिया होता इस रेंज में कहीं भी, तो वो ट्रेड लगभग तीन बजे तक, मैं सबको जो है वो जो बिगिनर ऑप्शन बायर्स और सेलर्स हैं उनको सबको मैं सजेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ ध्यान रखें, साढ़े तीन के बाद जो है वो हो सकता है मार्केट में सडन मूवमेंट आता है, तो उसके बाद आप ट्रेड से एग्जिट कर जाएं। आप इंट्राडे में ट्रेड लें अगर आप बिगिनर हैं, ओवरनाइट ट्रेड को ना लेके जाएं, क्योंकि अगर रात को कोई और इवेंट हो गई वर्ल्ड वाइड तो बहुत ज़्यादा बड़ा गैप अप और गैप डाउन हो सकता है और उसमें बहुत बड़ा लॉस हो सकता है, तो ध्यान रखें। तो जैसे अगर यहाँ पे ये पूरे दिन मार्केट जो है रेंज बाउंड मार्केट रहा है, मतलब स्ट्रेट लाइन में रहा है, थोड़ा ऊपर नीचे घूमता रहा है। तो ऐसे मार्केट में यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो अगर किसी ने एक ही पॉइंट पे दोनों यानी कॉल और पुट दोनों सेल कर दिए होते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये जो है ये चौवालीस हज़ार दो सौ पे अगर सुबह आज किसी ने कॉल भी बेच दिया होता और पुट भी बेच दिया होता, तो ये लगभग दो बज के दस मिनट तक का जो टाइम है वहाँ तक मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते होते लेकिन वहीं पे ख़त्म हुआ। तो उसमें क्या होता है, ये होता है रेंज बाउंड मार्केट। जब मार्केट रेंज बाउंड होता है तो क्योंकि वो कहीं भी नहीं जा रहा, ऊपर जा रहा है वापस आ जा रहा है, नीचे जा रहा है वापस आ जा रहा है, तो ऑप्शन सेलर को जैसे मैंने बताया थीटा का बेनिफिट मिलता है, यानी टाइम वैल्यू हमारे फेवर में काम करती है। तो कॉल का प्राइस भी धीरे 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 गिरता जा रहा है, पुट का प्राइस भी धीरे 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 गिरता जा रहा है, ठीक है। तो हमने जो है सेल किया हुआ है कॉल और पुट, और दोनों का प्राइस गिरेगा तो दोनों में हमको प्रॉफिट मिलेगा। और अगर आप जैसे दो बजे यहाँ से एग्जिट किए होते तो आपको वो दोनों का प्रॉफिट आपको मिल जाता। तो इस तरह की स्ट्रेटजी को बोलते हैं शॉर्ट स्ट्रैडल। शॉर्ट मतलब बेचना, स्ट्रैडल जो है एक ही पॉइंट पे अगर आप कॉल और पुट दोनों बेचते हैं तो इसे बोलते हैं शॉर्ट स्ट्रैडल। तो इस तरह की स्ट्रेटजी जब आपको लग रहा है कि मार्केट कहीं नहीं जाएगा तो आप एक ही पॉइंट पे कॉल और पुट दोनों बेच देते हैं, थोड़ा बहुत मूवमेंट करके अगर मार्केट वहीं आ जाता है तो आपको अच्छा प्रॉफिट मिलता है। तो ये एक जो है रेंज बाउंड मार्केट में स्ट्रेटजी यूज होती है। दूसरी एक और जो रेंज बाउंड मार्केट में स्ट्रेटजी यूज होती है जो बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, वो क्या करते हैं कि इस रेंज से बहुत ज़्यादा बाहर जा चले जाते हैं। जैसे मान लीजिए जैसे ये रेंज है तो यहाँ से बहुत ज़्यादा बाहर जाके और बड़े सस्ते पैसे में, मान लीजिए कि अभी मार्केट जो है वो चौवालीस हज़ार एक सौ पे है, ठीक है, इसका मैं फ्यूचर लेके आऊँ तो चौवालीस हज़ार तीन सौ पे मार्केट है, तो इससे बहुत ज़्यादा बाहर जाके मान लीजिए कि चौवालीस हज़ार आठ सौ पे यहाँ पे एक कॉल बेच देंगे और इससे इधर बहुत ज़्यादा बाहर जाके लेट्स से तिरालीस हज़ार आठ सौ पे यहाँ पे एक पुट बेच देंगे। तो बहुत ज़्यादा बाहर निकल के ऊपर जाके एक कॉल बेच दिया, बड़ा सस्ता सा जो है वो आपको आठ दस रुपए का कॉल होगा, ऐसे ही बहुत बाहर जाके पुट बेच दिया। तो अब कितने चांसेस हैं कि प्राइस एकदम भाग के ऊपर को उसके ऊपर निकल जाएगा या एकदम भाग के बहुत नीचे निकल जाएगा? चांसेस कम है, लेकिन हो सकता है, इसलिए ध्यान रखें ये सिर्फ इंट्राडे के लिए, अगर आप बिगनर हैं तो सिर्फ इंट्राडे के लिए ट्राई करें, अगर आप एडवांस यूजर हैं तो इसके अराउंड बहुत सारी और भी स्ट्रेटजीज होती हैं, बट बिगिनर्स जो हैं वो वो मार्केट खुलते ही इस तरह का कॉल जो है वो ले सकते हैं कि ऊपर बहुत बाहर जाके कॉल भेज दिया, बहुत नीचे जाके आपने पुट भेज दिया और तीन बजे के आसपास दोनों में थोड़ा थोड़ा सा प्राइस में रिडक्शन आता है, तीन बजे आप उससे एग्जिट कर जाइए। इस तरह की स्ट्रेटजी को बोलते हैं short strangle, S T R A N G L E, short strangle. तो शॉर्ट स्ट्रैंगल में आप एक कॉल बेचते हैं बहुत आउट ऑफ द मनी जाके और एक पुट बेचते हैं बहुत आउट ऑफ द मनी जाके। तो आप नीचे जाके पुट बेचते हैं उसे out of the money put बोलेंगे, ऊपर जाके आप कॉल बेचते हैं तो उसे out of the money call बोलते हैं। तो ये शॉर्ट स्ट्रैंगल और शॉर्ट स्ट्रेडल जो है ये साइडवेज मार्केट में काम करती है, और जो डायरेक्शनल मार्केट है उसमें आपको जो है वो मैंने जैसा आपको बताया कि पुट सेलिंग या कॉल सेलिंग, ये मैं आपको बेसिक पुट सेलिंग और कॉल सेलिंग बताया है, इनके हेजेस भी होते हैं, उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया कि आप किस तरह से हेज ले सकते हैं। लेकिन अगर आप इंट्राडे में ट्रेड कर रहे हैं तो हेज लेने का कोई खास बेनिफिट होता नहीं है। और मैं बिगिनर्स को जो है सिर्फ ये बोलता हूँ कि आप ओवरनाइट ट्रेड को ना लेके जाएं, इंट्राडे में शुरू करके इंट्राडे में ख़त्म करें। बाय the way, ये जो है ये option selling का मैंने आपको बताया। अगर आप Option Buying में इंटरेस्टेड हैं तो आपके सामने अभी ये वीडियो आ रहा है, इसमें आप पूरी Option Buying भी सीख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। Thank you.